दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि भारत का नाम किस नदी के नाम पर रखा गया है। तो दोस्तों, प्राचीन काल से अब तक भारत को कई नामों से जाना जाता रहा है। भारत को एक समय पर जम्बूद्वीप और आर्य पर्वत कहा जाता था। हमारे देश के दो आधिकारिक नाम हैं, पहला है भारत और दूसरा है इंडिया। ये इंडिया नाम इंडस नदी से आया है। इंडस नदी को सिंधु नदी भी कहा जाता है। विदेशियों ने भारत को इंडो या इंडस नाम दिया था। सिंधु एशिया की सबसे लंबी नदियों में से एक है। यह चीन, भारत और पाकिस्तान के बीच बहती है। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।